A, B and C completed a work costing 1800, A work for 6 days, B work for 4 days and C work for 9 days. If their daily wages are in the ratio of 5 is to 60 to 4, how much amount will be received by A? सद देखो लिखा हुआ है, wages are in the ratio of 5 is to 6 is to 4, और कितना दिन के लिए क्या हम किया है? सच छे दिन के लिए तो 5 is to 6 is to 6 is to 4 is to 9 is to 4, ये ratio हो जा रहा सब का, क्योंकि इतना दिन काम किया, इतना wages की हिसाब से, तो 30 is to 6 is to 24 is to 9 is to 36, तो किस से गटेगा? 4 से गटेगा, 2 से 2, 15, 30, 2, 12, 24, 2, 18, 36, 3 से गट रहा है, 3, 4, 3, 5, 15, 3, 4, 12, 3, 6, तो 5 is to 4 is to 6 is to the ratio. अब देगो सर कितना wages है, टोटल, 1800, चे चका, दोस पच पंद्रा, पंद्रा वरावर इतना दिया, एका wages कितना हो, जागा सर, पांच अपन पंद्रा, इन्टो अटरा सो, पांच तिया पंद्रा, तीन चो के अटरा, छे सो इस दे करेक्ट आंसर, अप्चिन नमबर 2, ठीक है सर, थांक यू, बबाँ, श्चे तून पर नेक्स क्लास.